हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. एक बार नारद मुनि जी ने भगवान विष्णु जी से पूछा, हे भगवान, आपका इस समय सबसे प्रिय भक्त कौन है? भगवान विष्णु तो भगवान है, सो झट से समझ गए कि अपने भगत नारद मुनि की बात और मुस्कुराकर बोले, मेरा सबसे प्रिय भक्त उस गाँव का एक मामूली किसान है। ये सुनकर नारद मुनि जी थोड़ा निराश हुए और फिर एक प्रश्न किया, हे भगवान, आपका बड़ा भक्त तो मैं हूँ, तो फिर सबसे प्रिय क्यों नहीं? विष्णु जी ने नारद मुनि से कहा, इसका जवाब तो तुम खुद ही दोगे। जाओ एक दिन उसके घर रहो और फिर सारी बात मुझे बताना। नारद मुनि जी सुबह सवेरे मुंह अंधेरे उस किसान के घर पहुंच गए। देखा अभी अभी किसान जागा है और उसने अब से सबसे पहले अपने जानवरों को चारा बघेरा, चारा डाला और फिर मुंह हाथ धोए दैनिक कार्यों से निवृत्त हुआ। जल्दी जल्दी भगवान का नाम लिया, रूखी सूखी रोटी खाकर जल्दी जल्दी अपने खेतों पर चला गया। सारा दिन खेतों में काम किया और शाम को वापस घर आया। जानवरों को अपनी अपनी जगह बांधा, उन्हें चारा पानी डाला, हाथ पांव धोए, कुल्ला किया, फिर थोड़ी देर भगवान का नाम लिया, फिर परिवार के संग बैठकर खाना खाया और कुछ बातें की और फिर सो गया। अब सारा दिन यह सब देखकर नारद मुनि जी भगवान विष्णु के पास वापस आए और बोले, भगवान, मैं आज सारा दिन उस किसान के संग रहा, लेकिन वो तो ढंग से आपका नाम भी नहीं ले सकता। उसने थोड़ी देर सुबह, थोड़ी देर शाम और वो भी जल्दी जल्दी में आपका ध्यान किया, और मैं तो 24 घंटे सिर्फ आपका ही नाम जप करता हूँ। क्या अब भी आप सबसे प्रिय भगत को भगत वो गरीब ही किसान को मानते हैं? भगवान विष्णु जी ने नारद की बात सुनकर कहा, अब इसका जवाब भी तुम ही मुझे देना। और भगवान विष्णु जी ने एक कलश अमृत से भरकर नारद मुनि को थमाया और बोले, इस कलश को लेकर तुम तीनों लोकों की परिक्रमा करके आओ, लेकिन ध्यान रहे, अगर एक भी बूंद अमृत की नीचे गिर गई तो तुम्हारी सारी भक्ति और पुण्य नष्ट हो जाएंगे। नारद मुनि तीनों लोकों की परिक्रमा करके जब भगवान विष्णु के पास वापस आए तो खुश होकर बोले, भगवान, मैंने एक भी बूंद अमृत के नीचे नहीं गिरने दिया। विष्णु भगवान ने पूछा, और इस दौरान तुमने मेरा नाम कितनी बार लिया? मेरा स्मरण स्मरण कितनी बार किया? तो नारद मुनि बोले, अरे भगवान, हे भगवान जी, मेरा तो सारा ध्यान इस अमृत पर था, फिर आपका ध्यान कैसे करता? भगवान विष्णु ने कहा, हे नारद, देखो उस किसान, इस उस किसान को देखो, वो अपना कर्म करते हुए भी नियमित रूप से मेरा स्मरण करता है, क्योंकि जो अपना कर्म करते हुए भी मेरा नाम जप करते हैं वो ही मेरे सबसे प्रिय भगत होते हैं। तुम तो सारा दिन खाली बैठे ही जप करते रहते हो और सारा सुबह शाम रात दोपहर तुम तो जप ही करते रहते हो, और जब तुम्हें कर्म दिया तो मेरे लिए तुम्हारे पास समय ही नहीं था। तो नारद मुनि सब समझ गए और भगवान विष्णु जी के चरण पकड़कर बोले, हे भगवान, आपने मेरा अहंकार तोड़ दिया, आप धन्य हैं। तो ये थी आज की स्टोरी। स्टोरी पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलती हूँ आप सब लोगों से अपने नेक्स्ट स्टोरी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। राधे राधे, जय श्री हरि।